गोपाल गाडरी अपनी मोटर साइकल को देसी बैल कहते हैं क्योंकि वो इस से बैलों वाला ही काम ले रहे हैं इस देशी जुगाड से वो एक देशी मिठाई बना रहे हैं, तिल और गुड से बनने वाली मिठाई, जिसे यहाँ मध्य प्रदेश के मंदसोर जिले में लोग तिलकुट कहते हैं हर साल गर्मियों में ये लोग राजस्थान से यहां आते हैं और लोगों को एकदम ताजा तिलकुट बना कर खिलाते हैं लेकिन अपनी बाइक को वो जिस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं वो लोगों का सबसे ज़्यादा ध्यान खीचती है पहले बेल से होता था ये काम और अब बेल रखना बहुत मुश्किले रखनी पाते हैं तो बाइक से करते हैं हम लोग बाइक अपना ही है जो गाउं से ही लेके आते हैं इन लोगों के पास तिल का तेल भी मिलता है लेकिन इसे ये अपने गाउं से ही निकाल कर यहां लाते हैं यहां पर सिर्फ तिलकुट बनाया जाता है और लोग उसे बहुत पसंद करते हैं खासकर सर्दियों की वजह से तिलकुट बनाने के लिए तिल और गुड की जरूरत होती है गुड को बारीक करके तिलों के साथ घानी में डाला जाता है और उन्हें नरम करने के लिए बीच बीच में थोड़ा सा पानी भी डाला जाता है करीब आधा घंटा घानी में पिसने के बाद जब गुड तिल और उससे निकले तेल का संगम होता है तो तिलकुट बनता है जिसे एक दम ताजा खाने के लिए बहुत से लोग गोपाल गाडरी और तुलसी राम के पास आते हैं तिल के द्वारा अपने सामने निकाला जाता है पूरी तरह सुद्ध होता है और आज के समय में सुद्ध चीज का मिल जाना और अपने सामने एक लगड़ी की घानी से निकाल करके दिया जाना बहुती स्वास के लिए फाइदे मन्द है ठंड के लिए फाइदे मन्द है अपनी दुकान के पास ही प्लास्टिक की तिरपाल से बनी जोपड़ी में गोपाल गाड़री और तुलसी राम रहते हैं उनका घर यहां से करीब पौने 200 किलो मीटर दूर राजस्थान के भील वाड़ा जिले में पड़ता है वैसे तो ये इनका पुष्टैनी काम है लेकिन अब इसे ये लोग मजबूरी में ही कर रहे हैं पूर्वज करते थे और अभी हम कर रहे हैं बेरोजगारी के चलते हैं कर रहे हैं सब बहुत से लोग आजपरोस में हैं आजपास के गाहों में करते हैं और सर्दी में करके वापस चले जाते हैं गुड़ और तिल से बने इस जाएके को मध्य परदेश में तिलकुटा कहते हैं तो गुजरात में कतेरिया और राजस्थान में कानिया और सानी कहा जाता है जब तक सर्दी है लोगों को इसका सुआद अपनी तरफ खीचता रहेगा और ये बाइक गोल गोल घूम कर तिलकुट बनाती रहेगी